Hello students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains और मैं हूं आपकी Economics एजुकेटर गौरी जादौन और लेके आई हूं आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस NCERT के जो हमें डिस्कस करने हैं। सारे क्वेश्चंस NCERT के बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने बोला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, क्योंकि क्या होता है ना स्टूडेंट्स, NCERT से कोई भी लाइन उठा के आपको दे देंगे और बोल देंगे कॉमेंट, तो क्या मतलब है कि NCERT की हर एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये सारे सॉल्यूशंस को हम लोग करने वाले हैं। बट बिफोर दैट आपको बताना चाहती हूँ कि Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो प्रोवाइड करता है फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। अगर मैं CBSE की बात करूँ तो किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं। We also have a Hindi medium channel जहाँ पे हम कवर करते हैं from class six to class twelfth. Also we provides E-Notes and E-book जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी गिवन है, तो एक बार जाके आप जरूर चेकआउट करिएगा। एंड नॉट जस्ट CBSE, हम डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को भी फॉलो करते हैं जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board and everything will be provided to you, so don't worry about it. जल्दी से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को, राइट। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन स्टूडेंट्स। तो सबसे पहले जो हमारे पास क्वेश्चन आ रहा है, अब देखो मैं ये चीज़ मान के चल रही हूँ कि अगर मैं NCERT Solutions पे आ रही हूँ तो आप पहले ही ना सारी चीज़ों को डिस्कस कर चुके होगे, एक बार रिवाइज कर चुके होगे, और अगर रिवीजन नहीं भी किया है कोई बात नहीं, फिर भी आपको ये सेशन देखना है। कोशिश करनी है कि भाई हमारे दिमाग में कितना हमें याद है जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब देखो जो कंज्यूमर बिहेवियर की जो पूरी सीरीज़ है बहुत लंबी रही है, हमने एक तरीके से अकॉर्डिंग टू NCERT chapter number 2 पढ़ा है, लेकिन जब मैं बात कर रही हूँ डिफरेंट बुक्स की जो आपके यू नो करिकुलम में फॉलो होती है, उसमें हो सकता है कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम सिर्फ चैप्टर नंबर 2 हो, राइट, थर्ड आपका डिमांड हो एंड फोर्थ हो आपका elasticity of demand, राइट। तो उस केस में क्या है, एक तरीके से मैंने NCERT solution जो हम करने वाले हैं उसमें टोटल 4 चैप्टर्स आ रहे हैं अकॉर्डिंग टू डिफरेंट बुक्स। अब देखो NCERT Solutions की अगर मैं बात करूँ ना इस पर्टिकुलर चैप्टर की, so there are total 26 questions। तो अगर मैं उसको एक गो में करती ना तो बहुत लंबा वीडियो हो जाता और आपके लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल हो जाता कि अचानक से इतने सारे 20 के ऊपर क्वेश्चंस हम कैसे सॉल्व करें, राइट। इसलिए मैं उसको दो पार्ट्स में लेके आई हूँ। आज के पार्ट में हम कवर करने वाले हैं स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 13 तक, और आने वाले सेशन में हम बाकी के क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से कवर कर लेंगे। क्या है ना, क्योंकि जल्दी का काम क्या होता है, शैतान का, और मैं नहीं चाहती कि भाई बिल्कुल भी आपसे कुछ भी चीज़ें मिस हो, है ना। तो इसलिए थोड़ा स्लो जाएंगे, आराम से चीज़ों को पढ़ेंगे ताकि हर एक चीज़ आपको बहुत डिटेल में समझ आए and you know how to have to attempt the question. तो सबसे पहले हमारे पास आ रहा है what do you mean by the budget set of a consumer. देखो हमने दो चीज़ें पढ़ी हैं, एक बजट लाइन होता है और एक बजट सेट होता है। आप थोड़ा दिमाग दौड़ाओ, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। एक में हम पूरी एक तरीके से इनकम को खर्च कर देते हैं और एक में हम देखते हैं कि भाई कितने उस इनकम में हम कितना मैक्सिमम खरीद सकते हैं। यही एक डिफरेंस है किसके बीच में, बजट लाइन और बजट सेट के बीच में। अब क्या है वो डिफरेंस, कैसे है, उसको एक बार जल्दी से रिवाइज करते हैं। तो सबसे पहले it is the collection of all the bundles that the consumer can buy with their income of the prevailing market prices is called budget set of a consumer.
तो आपको ये याद रखना है, जब मैं बजट लाइन बोल रही हूँ, है ना, बजट लाइन कुछ इस तरीके की हमारी लाइन रहती है। बजट लाइन क्या होता है कि भाई जितना भी पैसा हमारे पास है ना, हमने पूरा खर्चा किया, ठीक है। तो इस लाइन पे अगर आ रहा है कुछ भी, तो मैं बोल सकती हूँ कि आपने एक तरीके से ऑप्टिमम अपने पैसे खर्च करें, पूरे खर्च कर दिए। इसके अंडर है, है ना, मतलब अभी भी और, और अच्छे से आप खर्चा कर सकते थे पर आपने नहीं किया। और ये तो ऐसी चीज़ है जिसको हम अटेन कर ही नहीं सकते। तो जब मैं बात कर रही हूँ बजट सेट की, बजट सेट क्या बोलता है कि सपोज आपके पास हंड्रेड रुपीज़ हैं और मार्केट का जो प्राइस है उसके अकॉर्डिंगली आप जितना भी परचेज कर सकते हो वो क्या होता है, बजट सेट। यानी बजट सेट में ये सारे पॉइंट्स तो डेफिनेटली आएंगे, प्लस ये वाला पॉइंट भी आएगा, तो उसको मैं क्या बोलूँगी, बजट सेट, ठीक है। लेकिन लाइन क्या है, लाइन वर्ड दिया है, मतलब उस लाइन पे कौन कौन से आ रहे हैं, उसका मतलब क्या है कि जितना ही पैसा मेरे पास है, सपोज हंड्रेड रुपीज़ मेरे पास थे, तो हंड्रेड रुपीज़ पूरे के पूरे मैंने खर्च करके ये ये कमोडिटीज़ को परचेज किया। अब देखो ये हम किस में पढ़ते हैं, हम लोग इसको पढ़ते हैं इंडिफरेंस कर्व की बात, है ना। इंडिफरेंस कर्व क्या बोलता है कि भाई अगर ये नहीं तो ये चल जाएगा। हम क्या कोशिश करते हैं कि हमें मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन रिसीव करनी है, उसके लिए कोई भी कमोडिटी हमारे लिए चलेगी जिसमें हम इनडिफरेंट है, अगर ये नहीं तो ये चल जाएगा। लेकिन हमारा क्या कंडीशन है, हमें इक्विलिब्रियम पे आना है, तो इसलिए हम उसमें क्या पढ़ते हैं, बजट सेट और बजट लाइन का पूरा कॉन्सेप्ट हम पढ़ते हैं। सो बजट लाइन में क्या होता है कि भाई जितना भी पैसा हमारे पास है पूरा खर्चा करने के बाद जो लाइन पे पॉइंट्स आते हैं ना, वो बजट लाइन है। और सेट क्या कहता है कि जितने भी बंडल्स कॉम्बिनेशन जो हम परचेज कर सकते हैं वो मार्केट प्राइस में उतनी इनकम में, उसको हम क्या बोलते हैं, बजट सेट, राइट। तो एक बार फिर से गो थ्रू करते हैं इसके लिए। So the collection of all the bundles, यानी ऑल बंडल्स को हम क्या बोल सकते हैं, all combinations that the consumer can buy with their income at a prevailing market price, यानी जो मार्केट प्राइस ऑलरेडी मार्केट में है, ठीक है, is called budget set of a consumer. Budget क्या होता है, एक लिमिटेशन होती है, है ना, कि इसके आगे हम नहीं जा सकते, इतना ही मेरा बजट है, इतना ही मैं खर्च कर पाऊंगी। तो बजट लाइन क्या होता है कि आपने मैक्सिमम उतना बजट को अटेन कर लिया। और बजट सेट क्या होता है कि आपने बजट बोला, उसमें सारी चीज़ें आ जाती है, कि मतलब और क्या क्या चीज़ें आप खरीद सकते हो, सारी चीज़ों को जो भी हम खरीद सकते हैं उसको हम क्या बोल सकते हैं, सारे possible combination, all the bundles. Bundles are basically combination of two goods, है ना, क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, हम दो गुड्स के बहाने से ही सारी चीज़ों को समझते हैं। तो बंडल्स की क्या बोल रही हूँ स्टूडेंट्स में, combination of two goods, got it, क्योंकि हम पूरा उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से सारी चीज़ों को स्टडी कर रहे हैं। तो ये पूरा आपका क्या होने वाला है, this is going to be your example. तो सबसे पहले क्या करना है, इसका लेना हमें स्क्रीनशॉट, ओके।
फाइन, चलो क्वेश्चन नंबर 2 देख लें। क्वेश्चन नंबर 1 में कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर है? चलो क्वेश्चन नंबर 2 लो। अभी जो पूरी कहानी पढ़ाई मैंने अभी आपको बजट सेट के साथ बजट लाइन पढ़ाया, वही हमारा क्वेश्चन नंबर 2 भी आ गया। What is budget line? तो एक बार क्विकली रीड कर लेते हैं कि इसको समझाने की जरूरत है, समझा भी देंगे, don't worry. So the budget line represents the different combination of two goods that the consumer can buy. Just a second, हाँ हाँ, that a consumer can buy with their given income and prices of a commodity. मतलब मैं क्या बोल रही हूँ कि different combination of two goods, अलग अलग कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। जैसे कि दो कमोडिटी मेरे पास दी हुई, एक पेन दिया एक पेंसिल दिया, तो मेरे पास सपोज 10 रुपये हैं, तो मैं सपोज दो पेन ले लूँ या एक पेन ले लूँ या दो पेंसिल या एक पेन ले लूँ, मतलब मैं एक तरीके से कॉम्बिनेशन बनाने की कोशिश करूँ, लेकिन आपको याद रखना ओनली ऑफ टू गुड्स। तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं, so budget line represents the different combination of two goods that a consumer can buy with their given income and prices of a commodities. आपके पास जो इनकम है वो भी गिवन है और प्राइसेस भी ऑलरेडी प्री डिसाइडेड है जो मार्केट के द्वारा है। So we can say that let's, हम लोग अज्यूम करते हैं let X be the amount of good 1 and X two be the amount of good 2, ठीक है, and P one be the price of first one and P two be the price of second good. तो हम क्या बोल सकते हैं, total money spend on good 1 is equals to, हम लोग जो बजट इक्वेशन बोलते हैं ना यही है, है ना। एक तरीके से हम देख रहे हैं भाई कि भैया हमने खर्चा कितना किया। तो सबसे पहले हमारे पास आएगा पी वन एक्स वन, फिर हमारे पास आएगा P two X two. Fine, इन दोनों को जब मैं प्लस कर दूंगी तो मुझे पता चल जाएगा भाई कि मेरा टोटल खर्चा कितना हुआ, कि भाई price of a commodity into the commodity कितना आया और सेकंड कमोडिटी का भी कितना आया। दोनों को जब मैं ऐड कर दूंगी तो मेरे पास कितना आ जाएगा कि भाई कितना मैंने खर्चा किया। इसको मैं क्या बोलती हूँ, what is it, it is equation of budget line. Okay, ये क्या है हमारी बजट लाइन, ये गिवन है हमें बी वन, गॉट it. यहाँ पे गुड 1 आ गया, यहाँ पे गुड आपका 2 आ गया। तो सबसे पहले आपको याद रखना है, so then the budget line will be P one X one plus P two X two is equals to money, M is for money, कि जितना हमारे पास प्राइस था उसके accordingly. Okay, what you have to do, take a quick screenshot of this. Okay, done. साथ में ना क्वेश्चंस में अगर आपको, आपको लग रहा है कि मैं ग्राफ बना सकती हूँ, एग्जाम्पल दे सकती हूँ, तो बिल्कुल बनाना है आपको ऐसा ग्राफ, ठीक है। If you know कि अगर हमारे पास 3-4 मार्क्स का क्वेश्चन आ रहा है, उसमें ग्राफ बन सकता है, तो बिल्कुल भी आलस नहीं करना, आपको बनाना है graph. Okay, now explain why the budget line is downward sloping. ये बेसिकली हमसे क्या पूछ रहे हैं, अब घुमा फिरा के एक ही चीज को पूछा जा रहा है। बजट लाइन और बजट सेट का कितना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आप खुद देखो। अभी हमने सिर्फ 3 क्वेश्चंस देखे NCERT के, तीनों क्वेश्चन एक ही टॉपिक से। तो सबसे पहले आपको देखना है कि बजट लाइन क्या होता है, पहले आप उसको डिफाइन करोगे, फिर आप बताओगे कि why it is downward sloping, downward sloping क्यों होता है हमारे पास बजट लाइन।
उसको एक बार स्टडी कर लेते हैं। So the budget line is downward sloping because consumer can increase the consumption only by decreasing the consumption of second good, है ना। अगर आपको किसी चीज़ को लेना तो किसी चीज़ को सेक्रीफाइस भी करना पड़ेगा। So the consumer have limited income which he can spend to choose goods between good 1 and 2. तो इसका सिंपल से बेस हम एक तरीके से सैक्रिफाइसिंग रेशियो एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा सैक्रिफाइस करना पड़ रहा है, जो हमारा एम आर एस है सब्सटीट्यूट करना पड़ रहा है किसी एक को किसी एक से। Fine, okay, just take a quick screenshot of this one. आप चाहो तो एक ना यहाँ पे ग्राफ भी बना सकते हो इसका, इस तरीके से आप ग्राफ बनाओ, इसको बोलो it is budget line. If you want you can also write the equation of it and it will be done. Good 1, good 2. Okay, तो इस तरीके से आप रिप्रेजेंट कर सकते हो। एक बार इसका क्या लेना, जल्दी से स्क्रीनशॉट लेना, कोई भी डाउट हो। ये बेसिकली आपके ना 1 और 2 मार्क्स वाले क्वेश्चन है, very short answer type question है। फिर धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे तो हमारे पास बहुत बड़े बड़े क्वेश्चंस भी आने वाले हैं। अभी तो सिर्फ 3 क्वेश्चंस हुए हैं, we have 10 more questions to go. तो बिल्कुल भी ना एनर्जी लो नहीं होनी चाहिए, बहुत अच्छे से हमें सारी चीज़ों को कवर करना है। क्वेश्चन नंबर 4, रुको उसका पहले ही मैंने आम-, आपको आंसर दिखा दिया। So question number 4 is basically a consumer wants to consume 2 goods. Okay, उसको 2 गुड्स कंज्यूम करने हैं, ठीक है। The prices of the 2 goods are rupees 4 and 5 respectively. मतलब एक गुड का जो प्राइस है, सपोज मैं ले रही हूँ एक्स का हो गया 4, तो वाई का क्या हो गया, वाई का क्या हो गया 5। क्या है, रुपीज है। हाँ, ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है। एक्स क्या दिया हुआ है सबसे पहले, X is given as rupees 4, तो या तो आप ऐसे लिखो या तो आप ऐसे लिखो। अब क्या है 5। जैसे कि मैथ्स में हर एक यूनिट को हमें ढंग से डिफाइन करना पड़ता है ना, कि लीटर्स में है कि केजी में है। सिमिलरली Economics में भी आपको सारी चीज़ों को ध्यान में रखना है। Fine, so write down the equation of the budget line. अभी तक हम लिखते हुए आ रहे हैं भाई, बहुत सिंपल है। What is this equation of budget line, अभी दो क्वेश्चंस में लिखी है। नेक्स्ट है हमारे पास how much of good 1 can the consumer consume if she spends her entire income on that good. यानी 20 रुपए का है और गुड नंबर 1 है हमारे पास, that is 4, यानी 5 यूनिट्स मैक्सिमम परचेज कर सकती है। कैसे करना मैं डिटेल में बताऊंगी, तो उसे पढ़ के और यहाँ से आंसर दे रहे हैं हम, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास how much of good 2 can she consume if she spends her entire income on good Y. मतलब क्या बोल रहे हैं, दो कमोडिटीज गिवन है, अगर मेरे पास 20 रुपए हैं तो 20 रुपए मैं पूरी सिर्फ एक कमोडिटी को परचेज करने में लगाती हूँ, तो दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, ये आपसे कौन पूछ रहा है, सेकेंड और third question. Fine, fourth question क्या पूछ रहा है इसमें, what is the slope of budget line, how do you define it, कैसे निकलता है, पी वाई क्यू, राइट।
तो सबसे पहले देख लें, write down the equation of budget line. बहुत बार लिख चुके हैं, बहुत बार लिख लिया है, हेरा, राइट। तो क्या हो जाएगा, पहला हमारा क्या था, four x one plus five x two is equals to twenty लिख सकती हूँ मैं, because twenty क्या है मेरा एम है। अब उनने क्या बोला था कि जो मेरे पास ट्वेंटी रुपीज़ हैं, अगर पूरा का पूरा मैं गुड वन पे कर दूँ तो क्या होगा, तो ट्वेंटी डिवाइडेड बाय फोर, यानी मैं कितने यूनिट्स परचेज कर पाऊंगी, only five units. Clear. Similarly third question में आपसे पूछ रहे थे कि ट्वेंटी आपके पास एक तरीके से रुपीस हैं, उसमें से सिर्फ आप एक कमोडिटी को परचेज कर रहे हो, कौन सी, सेकंड कमोडिटी को, तो उस केस में क्या हो जाएंगे, फोर यूनिट्स हो जाएंगे, है ना। चाहे यही क्वेश्चन था। See here is the question. So total income हमारे पास ट्वेंटी रुपीज थी, प्राइस ऑफ गुड टू कितना था फाइव, तो मैं बोल सकती हूँ amount of good one consumer can purchase is twenty by five, तो मेरा आंसर कितना आ गया, फोर यूनिट्स आ गया यहाँ पे। स्लोप ऑफ डिमांड कर्व क्या होता है, जब प्राइस एक का दूसरे से डिवाइड करते हैं, तो फोर को अगर मैं फाइव से करूंगी, है ना, तो अगर सपोज यहाँ पे मैं जीरो भी कर देती हूँ तो it is going to be zero point eight. Got it students? Fine. समझा आपको कैसे निकलेगा स्लोप ऑफ, कैसे निकलता है? स्लोप होता है प्राइस, यहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पे, see price of good one divided by price of good two. Fine, ऐसे भी लिख सकते हो, जैसे कि वाली इक्वेशन हम जो लिखते हैं ना, P x one divided by P x two, you can also write like this, कोई दिक्कत नहीं है। हमें क्या था, फोर डिवाइडेड बाय फाइव था, तो मेरा आंसर क्या हो गया, जीरो पॉइंट एट। तो इसलिए मैं क्या बोल सकती हूँ, इनवर्स रिलेशनशिप है, डाउनवर्ड स्लोपिंग है। फाइन, समझ आया स्टूडेंट्स? ये वाली इक्वेशन तो हम समझ ही गए थे, हम इससे पहले दो क्वेश्चन से पढ़ चुके हैं कि भाई P one x one plus P two यानी price of commodity two into x two is equals to the money. फिर हमें क्या बोला गया था कि टोटल इनकम हमारे पास बीस है और वो बीस रुपए में सिर्फ एक कमोडिटी पे लगा दूंगी, कौन सी, गुड नंबर वन पे, उसका क्या प्राइस था, फोर। तो कितने यूनिट्स हो जाएंगे हमारे पास, फाइव यूनिट्स हो जाएंगे। सिमिलरली अब क्या बोला कि अब दूसरी कमोडिटी पे लगाओ, तो मेरे पास फोर यूनिट्स आ गए। फिर उन्होंने पता लगाया कि स्लोप निकालो, तो स्लोप निकालने का हमें पता है, तो उस केस में हमारे पास जीरो पॉइंट हमारे पास एट आ गया था, because हमें क्या करना था, फोर डिवाइडेड बाय फाइव, तो मेरा क्या हो गया, जीरो पॉइंट एट। ठीक है, सारे क्वेश्चंस हो गए सॉल्व इस वाले पार्ट के। कोई डाउट, कुछ भी चीज़ समझ नहीं हो तो पूछ लेना मुझसे। पहले ना इसका स्क्रीनशॉट लो, ये वाला स्क्रीनशॉट लो, पहले क्वेश्चन क्या है, क्या होता है, it's a very simple question. अब इसके ना चार पार्ट्स दे दिए तो आधे लोग का हार्ट अटैक तो ये देख के आ जाएगा कि भाई इतना बड़ा क्वेश्चन है। ऐसा नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। Everything is easy, don't worry about it, just practice, concept से वर्क करो, एवरीथिंग will be fine. ठीक है, जल्दी से पहले इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर इसके आंसर का भी स्क्रीनशॉट मैं आपको भेज रही हूँ। डन स्टूडेंट्स, चलो इसका लो स्क्रीनशॉट। समझ आ रहा है ना, बहुत सिंपल वे में समझाया है, फिर भी कोई डाउट हो ना please ask me in the comment sections. Fine, last done students, बढ़े आगे, समझ आ रही हैं चीजें। Next question number 5, what is it? How does the budget line change if the consumer's income increases to rupees 40 but the prices remain unchanged? Okay, so price है हमारा change नहीं हो रहा। अगर पहले कोई चीज़ 100 रुपए की मिल रही थी, सपोज 100 रुपये नहीं, हमारा 40 रुपए से ही हमारी तनख्वाह बढ़ी है, ठीक है, तो सपोज 10 रुपीज़ थी, है ना, प्राइस पहले भी 10 रुपये था, अब भी 10 रुपये है। तब क्या हो गया कि पहले मैं सिर्फ 100 रुपये कमाती थी, अब उसका बढ़ के कितना हो गया प्राइस, 40 रुपये, तो मतलब मैं 140 रुपये कमाने लग गई, तो मैं कितनी कमोडिटी ज़्यादा खरीद सकती हूँ, तो मेरे को फ़ायदा होगा ना, अगर मेरी इनकम बढ़ जाएगी मैं ज़्यादा सामान खरीद पाऊंगी। तो क्या बोल रहे हैं कि ऐसे में बजट लाइन में क्या चीज़ें आएंगी। What is budget line students? This is a budget line. हम अभी फर्स्ट वाले आंसर से देखते हुए आ रहे हैं, क्वेश्चन में देखा था हमने बजट लाइन क्या होता है, सेम चीज़ को हमें डिफाइन करना है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, उसको बिल्कुल भी आप मिस नहीं कर सकते हो। तो सबसे पहले प्राइस क्या है, सपोज हम लेते हैं 4 5, है ना, उसके बाद हमारे पास एम दिया है 40, आप ऐसे मान के चलो। फिर हमसे क्या पूछ रहे हैं भाई कि अगर हमारा क्या हो रहा है, बजट में हमारा इनकम इंक्रीज हो रहा है, तो पहले अब मेरा 40 में 4 अगर मैं करूं तो मतलब अगर मैं 10 यूनिट्स और एक्स्ट्रा परचेज कर सकती हूँ पहले से, और अगर 40 में मैं 5 को करूँ तो मैं 8 यूनिट्स और एक्स्ट्रा परचेज कर सकती हूँ, ठीक है, as compare to previous situation. तो ऐसे में क्या होने वाला है, क्या होगा, शिफ्ट होगा, अच्छा फायदा होने वाला है ना, तो मेरा क्या हो जाएगा, न्यू बजट लाइन में शिफ्ट होगा, बिकॉज मैं दोनों ही कमोडिटीज़ को अब ज़्यादा परचेज कर सकती हूँ। पहले कैसे परचेज किया, 40 रुपीज़ मेरे बढ़ गए, ठीक है, 40 रुपीज़ कैसे बढ़े, मैंने दो यहाँ पे प्राइसेस ले लिए 4 एंड 5, तब मैंने कंपेयर किया कि 40 रुपीज़ को 4 से कंपेयर किया तो मेरे पास कितने आ गए, 10 यूनिट्स। फिर मैंने 40 रुपीज़ को किससे कंपेयर किया, 5 से कंपेयर किया तो 8 यूनिट्स, यानी दोनों ही यूनिट्स मेरे बढ़ रहे हैं, तो दोनों में मुझे फायदा हो रहा है। अब दोनों में फायदा हो रहा है तो क्या होने वाला है, शिफ्ट इन बजट लाइन। तो ये शिफ्ट होके आपके पास ये कुछ इस तरीके से ग्राफ बनेगा, देखो। Okay students, so this will be the new budget line. Got it? समझ आया? चलो ठीक है, क्या करना है भाई, अब एक ही तो काम बचता है पूरी कहानी करने के बाद, स्क्रीनशॉट। लेकिन उससे पहले द न्यू बजट लाइन हमें यहाँ पे गिवन है, इसको भी बनाना क्या है, मैंडेटरी है। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
Done students, clear? Clear हुआ? ओके चलो। So the new budget line R1S1 will show a parallel rightward shift. Rightward shift होगा क्योंकि जब भी कुछ अच्छा होता है, इंक्रीज होता है, तो क्या होता है, राइट होता है। कुछ भी नेगेटिव होता है तो लेफ्ट होता है। तो यहाँ पे कुछ अच्छा हुआ भाई, इनकम बढ़ गई और ज़्यादा सामान मैं परचेज कर सकती हूँ। सो that is why क्या हो जाएगा भाई, हमारा हो जाएगा राइटवर्ड शिफ्ट, यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, from initial budget line rupees to the next one. So when the income increases, then the consumer can buy more goods at a prevailing market price. Therefore, intersect की हम बात कर सकते हैं that increases. However, the slope of line remains the same as the prices are not changing. अगर प्राइस में चेंज नहीं हुआ, हमने पहले वाले सिचुएशन में क्या देखा था कि भाई प्राइस हमारा चेंज हो गया था, 4 से 5 हो गया था, तो 0.8 का हमारे पास स्लोप आया था। रिमेंबर इससे पहले वाला जो क्वेश्चन किया था, लेकिन इसमें तो ऐसी कोई कहानी ही नहीं है, यहाँ पे प्राइस चेंज नहीं हो रहा, उन्होंने ऑलरेडी क्लियरली मेंशन किया हुआ है, ठीक है। क्या लिखा है, but the prices remains unchange, so there is no change in price. So in that case क्या होगा स्टूडेंट्स, हम उस चीज़ को कंसिडर ही नहीं करेंगे, राइट। तो इस तरीके का आपको पूरा एक्सप्लेनेशन रखना है, इसका भी स्क्रीनशॉट लेके रखो ताकि कोई भी डाउट हो ना पेपर के टाइम पे तो आपके पास सारी चीजें अवेलेबल रहेंगी। डन, ओके, चले आगे बढ़े। तो सबसे पहले हमारे पास अब आ गया क्वेश्चन नंबर 6। 5 क्वेश्चंस में अभी तक किस किस में सारी चीज आपको समझ आने लग गई, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि अभी तक मैंने 5 क्वेश्चंस कर लिए हैं। 5 क्वेश्चंस कैसे लगे, समझ आ रहे हैं? लग रहा है ना कि ncert के क्वेश्चंस ऐसे मक्खन नहीं है, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, है ना। सो क्वेश्चन नंबर 6 हमारे पास है students, how does the, again हाय राम कितना budget line, budget line, budget line. So we can say that कि budget line is important, okay, so you can not skip it. तो आपको बहुत अच्छे से चीज़ों को पढ़ना है, कुछ भी चीज़ स्किप नहीं करनी है। So we have how does the budget line change if the price of good 2, मतलब गुड 2, ये बाय 2 नहीं है, गुड 2 मतलब मैं बात कर रही हूँ दो कमोडिटीज हैं एक्स और वाई, है ना, तो ये गुड 2 जो है ना वाई को डिनोट कर रहा है। Decreases by a rupee, okay, एक रुपए से कम हो गए, but the price of the good 1 and the consumers income remain the same. एक में चेंज हुआ, एक में चेंज नहीं हुआ, तो उस केस में क्या होगा, शिफ्ट होगा कि रोटेशन। पहला क्वेश्चन तो यही है कि अगर एक कमोडिटी में चेंज हो रहा है और एक में नहीं हो रहा है, मतलब एक हमारे रहने वाली कांस्टेंट और दूसरे में चेंज होगा, उस केस में क्या होता है, ऑलवेज रोटेशन। मैंने आपको बताया था ना, रोटेशन यानी ओनली वन, और अगर मैं शिफ्ट बोल रही हूँ तो उस केस में बोथ।
ठीक है, तो इस केस में क्या होगा, रोटेशन होगा। इतना तो मुझे क्लियर हो गया पढ़ के ही क्वेश्चन, है ना। तो अब देखते हैं इसका आंसर क्या होगा students. After the price of good two decreases by a rupee, एक रुपी से गिर गया है ना, तो उस केस में मैं क्या बोल सकती हूँ, हमारे जो यूनिट्स यहाँ पे आने वाले हैं it is going to be like this, 5 units and 5 units. So हम बात कर सकते हैं तो new budget line is shown in the figure, जो इस तरीके से हमें गिवन है कि सिर्फ एक पे चेंज होके आ रहा है, इसमें चेंज आ रहा है, तो सिर्फ हमें ये, ये कांस्टेंट रहेगा और सिर्फ यहाँ पे चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। फाइन, एक बार इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, बहुत छोटा सा ही क्वेश्चन था, बहुत आराम से सॉल्व हो जाएगा, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, समझ आया students, clear? Okay, next we have the slope of new budget line will be more as price of two goods, so the new budget line will be steeper than the initial budget line. Got it? Question number 7, what is it? What happens to the budget set if both the prices as well as the income double? ये ना लॉजिकल वाला थोड़ा क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चंस क्या होते हैं ना, जितनी माथा पच्ची नहीं करनी होती, बस लॉजिकल रहते हैं। लेकिन हमें क्या आदत है कि कुछ भी क्वेश्चन है पेन पेपर लेके बहुत दिमाग लगा के लग जाते हैं हम लोग काम पे। थोड़ा और इसको दो बार रीड करो, आपको समझ आएगा कि क्वेश्चन क्या बोलने चाह रहा है। I am giving you 1 minute, read it again. So what happens to the budget set if both the prices as well as the income double? तो क्या चेंज क्या हो रहा है, डबल हो रहा है, सेम हो रहा है, तो उसके इसमें हम बोल सकते हैं कुछ चेंज नहीं हो रहा, कांस्टेंट है। Read it. So when the prices as well as the income double, there will be no impact on budget set. वही दोनों ही एक तरीके से सेम लेवल से बढ़ रहे हो। जैसे कि यहाँ पे देखो तो ये टू टू नहीं कट जाएगा, तो मेरे पास फिर से इक्वेशन तो वही आ गई जो पहली इक्वेशन थी मेरे पास बजट लाइन की। तो मतलब क्या हो रहा है, कुछ इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा। So if the prices and the income double, the new budget line हमारी ऐसी होगी। So there will be no change in the budget set, also the new budget line will be the same. तो मतलब इस क्वेश्चन में कुछ था ही नहीं, क्या बोल रहे हैं कि डबल कर दिया आपने, तो हमारी बजट लाइन क्या होती है, यही हमारी बजट लाइन है, पूरा आपने सब डबल कर दिया। अब क्या ये सब कट जाना है, तो क्या बचा, इसी को तो हम बजट लाइन का इक्वेशन बोलते हैं। कुछ अलग लिखते हैं क्या हम, कि ये सेम चीज लिखते हैं? क्वेश्चन नंबर 1 से हम इक्वेशन लिखते हुए आ रहे हैं, सेम इक्वेशन है, मतलब कुछ भी चेंज नहीं हो रहा, there is no impact, there is no change. Just take a quick screenshot of it, go through the each and every concept and you will understand. ठीक है, एक बार इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। इस चीज को यहाँ पे लिखे रहने देती हूँ ताकि आपको जब आपने आंसर्स लिखोगे ना तो आपको हेल्प मिलेगी। एक बार इसका जल्दी से हमें क्या लेना है, स्क्रीनशॉट।
Done? Okay, question number 8 के लिए सभी तैयार हैं? Okay, suppose a consumer can afford to buy 6 units of good 1 and 8 units of good 2. If she spends her entire income, the price of the two goods are rupees 6 and rupees 8 respectively. Okay, how much is the consumer's income? अब मुझे यहाँ पे क्या पता लगाना है कि भाई कंज्यूमर की इनकम कितनी है, कितना पैसा उसके पास, कितना वो खर्च करने को रेडी है। तो एक बार क्वेश्चन को फिर से पढ़ो, जैसे कि कंज्यूमर क्या अफोर्ड कर सकता है, 6 यूनिट्स अफोर्ड कर सकता है गुड के 1 के, है ना। यूनिट्स कितने अफोर्ड कर सकता है यूनिट 1 के? सिर्फ 6, ठीक है, और यूनिट 2 के सिर्फ 8। और भैया पैसा कितना उसके पास? 2 गुड्स 6 एंड 8 रिस्पेक्टिवली, वो भी 6 एंड 8 है। तो अब देखते हैं भाई क्या कैलकुलेशन होता है। सबसे पहले हमें यहाँ पे याद रखना है स्टूडेंट्स कि price of 1 is 6 and price of 2 is this, commodity is 6 again 8। तो हमारे पास प्राइस भी सेम है, यूनिट भी सेम है। तो मैं क्या बोल सकती हूँ कि अगर मुझे इनकम कैलकुलेट करनी है तो हमारी क्या इक्वेशन है, P one X one plus P two X two. तो क्या हो जाएगा, तो बेसिकली पी वन मेरा क्या है students, price of one commodity यहाँ पे गिवन है ना, रुको इसको एक्स वन लेती हूँ तो आपको समझ आएगा, रुको। सो, क्या बोला, suppose a consumer can afford to buy 6 units, तो 6 यूनिट्स, ठीक है, of good 1 and 8 units of good 2, fine. The prices of the two goods are respectively rupees 6, rupees 6 and rupees 8। तो मुझे इक्वेशन में पुट करना है, तो मेरा पी वन क्या है, 6 है, और ये क्या है भाई, एक्स वन सिक्स है प्लस एट है इंटू अगेन एट हो जाएगा। तो मेरे पास क्या आ गया बेसिकली 36 प्लस 64 कितना हो गया, 100 यूनिट्स। तो मैं क्या बोल सकती हूँ कि 100 रुपीज मेरे आ गए। तो इतनी ही इनकम है मेरे पास, 100 रुपए की इनकम है। क्लियर हुआ नहीं हुआ? एक बार फिर से करना है क्वेश्चन, चलो, क्योंकि मुझे पता है एक बार एक बार में थोड़ा समझ नहीं आएगा, है तो सिंपल सा क्वेश्चन, लेकिन कई बार हमारे दिमाग में क्लिक नहीं करता है। तो सपोज आपको ना टेबल बनाना है, यहाँ पे एक बार जस्ट एक उसको पढ़ते चले जाओ और साइड में लिखते हुए चले जाओ। Suppose a consumer can afford to buy 6 units, okay, तो पहला क्या है, 6 units of good 1 and 8 units of 8 units of good 2। इसके आगे यूनिट्स जरूर लिखना है फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, है ना, हर एक चीज को सही से चीजों को करना है। नेक्स्ट जो हमारे पास आता है the prices of 2 goods, यानी गुड 1 एंड गुड 2, किस तरीके से है भाई कि एक का है 6 रुपए प्राइस नंबर 1 का एंड प्राइस नंबर 2 का इट्स 8। हमारी जो इक्वेशन रहती है बजट लाइन की, कौन सी इक्वेशन रहती है, वो क्या बोलता है भाई, It says P1 x1 plus P2 x2 is equal to the income. तो P1 क्या है मेरे पास 6, x1 क्या है मेरे पास 6, P2 मेरे पास है 8, x2 मेरे पास 8 है, तो ये कितना हो गया 36 हो गया, ये हो गया 64। तो मेरे पास कितने रुपीस आ गए, 100 रुपीस आ गए एक तरीके से। तो मेरी इनकम क्या है, 100 rupees. Got it students? Just take a quick screenshot of this. So we can say that therefore the consumer's income is rupees 40, sorry rupees 100. Fine, just take a quick screenshot of this one. We are almost there, बस 13 तक हमारी गाड़ी पहुंचने ही वाली है। 8 क्वेश्चंस हम सॉल्व कर चुके हैं, जिसमें से मैक्सिमम क्या है, ncert ने क्या पूछा है, budget line budget set, budget line budget set. मतलब ये कॉन्सेप्ट थोड़ा इंपॉर्टेंट है, तभी इस पे बार बार फोकस किया जा रहा है, है ना। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, आप बस टाइप करना बजट सेट करके, पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, है ना। तो एक सौ एक बार जाके आप ज़रूर देख लीजिएगा, तो थोड़ा बहुत जो डाउट यहाँ पे आ रहा है ना, तो वो भी क्लियर हो जाएगा। क्योंकि क्या होता है, हमने बहुत पहले वाले कॉन्सेप्ट को पढ़ा था, स्टार्टिंग में पढ़ा था, अब भाई हम डिमांड ही पढ़ चुके हैं, लॉ ऑफ डिमांड ही पढ़ चुके हैं, बहुत सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं, तो ये थोड़ा ना हमारी मेमोरी में पीछे की ओर चला गया है। तो एक बार इसको रिवाइज कर लेना कि बजट सेट और बजट लाइन इतनी बार आ रहा है, मतलब हमें रिवाइज करने की ज़रूरत है। Got it students, clear? Question number 8 done. Shall we move forward now? Okay, question number 9। Okay, again ये बहुत बड़ा सा क्वेश्चन मुझे लग रहा है, घबराहट तो नहीं हो रही ना? बड़े क्वेश्चन देख के घबराना नहीं, आप समझ लो जितना बड़ा क्वेश्चन है ना, मतलब उतना ज़्यादा क्लू मुझे ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है, तो मुझे बस अपना हल्का सा दिमाग चलाना, इस क्वेश्चन को दो बार पढ़ूंगी तो मेरे पास सारे आंसर्स आ जाएंगे। आपको इस तरीके से क्वेश्चन को देखना है कि ऐसा नहीं कि बड़ा क्वेश्चन है तो अपन पहले ही घबरा गए। तो सबसे पहले suppose a consumer wants to consume two goods which are available only in integer units. The goods are equally priced at rupees 10 and the consumer's income is rupees 40. तो यहाँ पे हमें क्या बोला गया कि भाई कंज्यूमर की आमदनी कितनी है, कितनी इनकम है, उसके पास कितना खर्च करने को रेडी है, ओनली रुपीज 40, ठीक है। और हमारे पास टू गुड्स हैं जिन दोनों का प्राइस क्या है, रुपीज 10। मतलब मैं क्या बोल सकती हूँ, गुड ऑफ, uh, एक्स का भी अगर बात करूँ तो, uh, 10 रुपीज़ है, वाई का भी बात करूँ तो 10 रुपीज़ है। Write down all the bundles that are available in the consumers. हमें बेसिकली यहाँ पे क्या निकालना है, ये अगेन फिर से कहानी क्या पूछ रहा है, कहानी हमारी वही है, फिर से budget set. So what they are asking is write down all the bundles that are available to the consumer. Among the bundles that are available to the consumer, identify those which cost her exactly rupees 40. इसमें से कौन से हैं जो हमें बिल्कुल exactly 40 rupees cost करेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल जैसे सिक्का उछालने पे हम प्रोबेबिलिटी नहीं निकालते, सिमिलरली आपको ऐसे करना है। मैंने हमेशा क्या बोला, हमेशा एक्सट्रीम पहले लिखो। तो सबसे पहले लिखो कि पहले मैं सिर्फ ये वाली कमोडिटीज़ को परचेज करूंगी। याद रखना रुपीज़ 10 ही है मेरे पास दोनों केस में, ठीक है, दोनों ही केस में 10 है और मुझे ऐसे कॉम्बिनेशन चूज करने हैं जहां पे मैं दोनों का फायदा उठा पाऊँ। तो क्या है हमारे पास, इनकम कितनी है, चालीस, मतलब मैक्सिमम मैं किसी भी कमोडिटी का चार परचेज कर सकती हूँ, उससे ज़्यादा तो मैं परचेज नहीं कर सकती। तो पहले क्या होता है, बजट सेट जो रहता है ना, इसमें बजट लाइन की बात नहीं कर रही हूँ, बजट सेट में हम जीरो जीरो भी लिख सकते हैं। रिमेंबर इन बजट सेट हम लोग जीरो जीरो भी लिखते हैं, क्योंकि बजट सेट क्या बोलता है कि आपके पास ऑल द कॉम्बिनेशंस, मतलब अगर आपके पास चालीस इनकम है तो उसमें आप क्या क्या खरीद सकते हो, उसमें ज़रूरी नहीं कि आपको बोले कि नहीं आपको चालीस रुपये खर्च करने ही करने, ठीक है। वो आपसे क्या पूछ रहा है कि भाई चालीस रुपए के अंदर हम क्या क्या चीज़ें खरीद सकते हैं, ये दोनों बंडल्स का कॉम्बिनेशन मुझे बता के दे। तो बोलेगा आप दोनों ही मत खरीदो, आपके पास पूरे चालीस रुपये बच जाएंगे। या वो बोलेगा कि आप एक मत खरीदो, एक खरीदो, या वो बोलेगा आप दो खरीद लो, तीन खरीद लो, चार खरीद लो, ठीक है। इसी का उल्टा हम कर देंगे, है ना। तो ये क्या हो गया, एक खरीद लो, दो खरीद लो, तीन खरीद लो, चार खरीद लो। मतलब एक बार आपने क्या किया, पूरे गुड्स टू को परचेज कर लिया, और एक बार आपने क्या किया, गुड्स पूरे वन को परचेज कर लिया। तो क्या होगा, मैक्सिमम तो मैं चार ही खरीद सकती हूँ। क्यों? क्योंकि दस रुपये का एक है, तो आप समझ जाओ कि चालीस रुपये मेरे पास है। मतलब किसी का भी मैक्सिमम मैं सिर्फ चालीस में से सिर्फ मैं बोल सकती हूँ चार यूनिट्स ही मैं परचेज कर सकती हूँ, ठीक है। फिर क्या होगा, दोनों का एक एक कर लो, फिर ऐसे इक्वेशन बढ़ाते चले जाओ। सिमिलरली परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन आपको पूरा यहाँ पे लगाना है। It's very simple. क्या करना है, सबसे पहले जीरो जीरो लिखा, अब आपको क्या कैलकुलेट करना है, पहले इसका, पहले इसका, पहले इसका, पहले इसका, फिर ऐसे पूरा ही देखो समझ आएगा। एक बार इसका पैटर्न देखोगे ना समझ आएगा। तो सबसे पहले हमारे पास जीरो जीरो गिवन था, फिर मैंने क्या बोला, मैं सारे गुड टू को परचेज करूंगी, मतलब पहले एक को बिल्कुल परचेज नहीं किया, ऐसा ऐसा ऐसा, अपोजिट इसका यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो मेरे पास आता है, दोनों का मैंने एक एक परचेज किया, फिर वन टू, फिर वन थ्री, फिर वन फोर। अब इसी को फिर मैंने क्या कर दिया, two one, two two, two three, two four. फिर क्या हो जाएगा, three one, three two, three three, three four. फिर क्या आ जाएगा, four one, four two, four three, four four. तो सेम कॉम्बिनेशन से हमने सारी चीज़ों को बनाया है। नाइस ना। तो पहला तो हमने क्या बना लिए, these are all the bundles, all the bundles बोल देते हैं या बोल देती हूँ मैं combinations. Okay, these are all the combinations. अब क्या बोल रहे थे कि इन बंडल में से आपको ऐसे बंडल्स चुनने पड़ेंगे जहां पे मैं बोल सकती हूँ कि मेरे पूरे के पूरे चालीस रुपए जो है खर्च हो गए। तो कौन कौन से होंगे, सबसे पहला क्या हो जाएगा हमारे पास जीरो फोर है ना, क्योंकि four into ten is forty, ये वाला फोर जीरो भी हो जाएगा। तो सबसे पहले हमारे पास आएगा zero four and four zero. फिर क्या होगा, जब मैं दोनों गुड्स के परचेज कर लूंगी, फिर वन फिर थ्री, मतलब सबका टोटल ना फोर आना चाहिए, because maximum मैं क्या परचेज कर सकती हूँ, फोर यूनिट्स ही परचेज कर सकती हूँ। तो आप देख लो कि भाई इसमें से ऐसे कौन से यूनिट्स है जिसका टोटल फोर, फोर यूनिट्स आता है, फोर आता है, मतलब उन्हीं को मैं परचेज कर पाऊंगी। कितने में, पूरे चालीस रुपए देके। तो मैं क्या बोल सकती हूँ इस क्वेश्चन में एक बार कि ये वाला जो चीज़ है ये बात करता है बजट सेट की, और ये वाला जो क्वेश्चन है बात कर रहा है बजट लाइन की।
एक बार पहले इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर इसके आंसर का स्क्रीनशॉट लेना है। Done students? Okay, just take a quick screenshot of this one as well, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जस्ट अ मिनट, थोड़ा अब आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। Okay, just take a screenshot of this right now, और ये पूरे आपका आंसर यहाँ पे टू है। ओके डन। नेक्स्ट है हमारे पास question number ten, what do you mean by monotonic preferences? Very important question है। मैंने क्या बोला था, बहुत छोटा सा पार्ट है, एक, एक पैराग्राफ दिया हुआ है मुश्किल से इसके बारे में, ठीक है, लेकिन इससे कितने सारे क्वेश्चन अभी बनने वाले हैं, आप खुद देखना कि क्यों ये छोटा सा कॉन्सेप्ट इतना इंपॉर्टेंट है। मोनोटॉनिक प्रेफरेंसेस क्या होता है स्टूडेंट्स? मतलब जब मैं इंडिफरेंस कर्व की बात कर रही हूँ तो हमारी एक प्रॉपर्टी होती है उसमें कि हमारा इंडिफरेंस कर्व ऐसे बनता है कि जितना हायर हमारे पास इंडिफरेंस कर्व होगा उतना ही ज़्यादा हायर लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन होगा। ये क्या है? This is a property of indifference curve. तो यहाँ पे क्या बात होती है, उसका रीजन क्या है? मोनोटॉनिक प्रेफरेंसेस, ठीक है। जिनने भी इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस वाला वीडियो देखा है उनको ये सारी चीज़ समझ में आ रही होंगी कि what is monotonic preferences and how it is related to indifference curve, right. So monotonic preferences means that the consumer prefers a particular bundle over the other, ठीक है। मतलब आपको जैसे कभी तक हम बंडल्स नहीं देख रहे थे, what are bundles? These are bundles. तो ये बंडल्स है, मतलब दो कॉम्बिनेशंस है ना, दो गुड्स, उनके जो कॉम्बिनेशंस चालीस रुपए में ये सारे कॉम्बिनेशंस थे जो मैं अलग-अलग तरीके से सोच सकती हूँ कि भाई चालीस रुपए में कैसे लगाऊं कि मेरे को मैक्सिमम प्रॉफिट हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, मोनोटॉनिक प्रेफरेंसेस क्या बोलता है, जब आपके पास कोई ऐसी सिचुएशन आ रही है जहाँ आपको चूज करना पड़ रहा है, बंडल्स आपको मिल रहे हैं, कॉम्बिनेशंस आपको मिल रहे हैं, you have to choose, तो उस केस में आपको ऐसा चूज करना है कि एक का ज़्यादा फायदा हो रहा है तो दूसरे का नुकसान भी ना हो रहा हो। आपको ऐसा एक बंडल चूज करना है जहाँ पे आप दोनों में आपको बहुत अच्छे से फायदा हो, कि अगर आप एक अगर ज़्यादा ले भी रहे हो तो दूसरे में भी आप ज़्यादा घटा ना रहा हो। अब क्या है इसका मतलब, एक बार पढ़ोगे ना तो समझ आएगा। So monotonic preferences means that the consumer prefers a particular bundle over the other, मतलब एक बंडल को मैं ज़्यादा प्रेफरेंस देती हूँ, ठीक है। If the former consists of at least more of one good and no less of other, जैसे कि मेरे पास दो गुड्स गिवन है यहाँ पे, एक ये हमारा एग्जाम्पल आप ले लो, ठीक है, भाई दोनों में से मैं कौन सी चीज़ को खरीदना पसंद करूंगी? इसमें मैं दोनों के 9 यूनिट्स ले रही हूँ और इसमें एक में 10 एक में 9, तो मैं ये वाले बंडल को लूंगी। क्यों? क्योंकि दूसरा तो एक तो मेरा कमी नहीं हो रही, दूसरा पहले भी 9 आ रहा था अब भी 9 आ रहा है, लेकिन इस वाले में तो मैं 10 लूंगी, इसमें सिर्फ 9 मिलेगा, मतलब मेरा यहाँ पे प्लस 1 हो रहा है, तो मतलब मैं ये वाले बंडल को चूज करूंगी। क्यों भाई? क्योंकि मुझे कम पैसे में ज़्यादा का फायदा हो रहा है। सो कम पैसे में ज़्यादा का फायदा कौन देखता है? Monotonic preferences. Got it? Take a quick screenshot of this. पूरा स्क्रीनशॉट लेना है, चाहे तो आप चाहो तो एग्जाम्पल भी लिख सकते हो, ठीक है। जब मैंने इसको समझाया था ना तो मैंने पूरा एग्जाम्पल्स के तहत आपको समझाया था, so make sure you write examples also. Done students? तो क्वेश्चन नंबर 10 भी हमारा खत्म हो गया है। Just 3 more questions to go for today, ठीक है, जस्ट 3 मोर क्वेश्चंस। नेक्स्ट है हमारे पास, इफ अ कंज्यूमर हैज, अब देखना मोनोटोनिक प्रेफरेंसेस पे ही आता रहेगा। So if a consumer has monotonic preferences, can she be indifferent between the bundles 10, 8 and 8, 6? अभी मैंने आपको समझाया कि वो कंज्यूमर जो है उसको चाहिए कम में ज़्यादा का फ़ायदा, मतलब पैसे मैं उतने दे रहा हूँ तो मैं मैक्सिमम चीज़ खरीदूँ ना। अगर आप सोच रहे हो कि यार जैसे कि हमारी मम्मियाँ क्या करती हैं, मोनोटोनिक प्रेफरेंसेस का बहुत अच्छा एग्जाम्पल, सब्जी मार्केट जाती हैं, 100 रुपये की सब्जी ले लो, क्या बोलेंगी, धनिया मिर्ची फ्री दे दो। तो क्या होता है, एक देता है नहीं देता, तो बोलता है मैं इससे लूँगी, ये वाला जो ठेले वाले भैया है अच्छे हैं, इनसे मैं सब्जी खरीदती हूँ तो जब धनिया वनिया सब मेरे को फ्री में दे देते हैं, वो नहीं देते, वो खड़ूस है। तो वो क्या कर रही है, एक तरीके से मोनोटोनिक प्रेफरेंसेस कर रही हैं कि उनके पास चॉइसेस है कि कहाँ से लेना है, लेकिन वो इस वाले को प्रेफर इसलिए कर रही है क्योंकि उनको फ्री में 2-4 चीज़ें एक्स्ट्रा मिल जाती हैं जो उनको वहाँ नहीं मिल रही होती। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, एक 10 मिल रहा है, एक 8 मिल रहा है, एक 8 मिल रहा है, एक 6 मिल रहा है। तो यहाँ पे तो क्या हो रहा है, एक तो जो 8 वाला है दोनों से कम देखूं तो यहाँ पे तो सिर्फ 6 ही मिल रहा है, और ऊपर से यहाँ पे 10 मिल रहे हैं, यहाँ पे सिर्फ 8 ही मिल रहे हैं। तो भाई मेरा क्या चीज़ है, कम में ज़्यादा का फ़ायदा है ना, कम में ज़्यादा का फ़ायदा, ये क्या है, इसका कोड वर्ड है, तो आपको ऐसे हमेशा याद रहेगा, कम में ज़्यादा का फ़ायदा, that is what monotonic preferences, ठीक है। तो भाई क्या होने वाला है इसका answer, so no she can not be indifferent between the two, because वो किसको चूज करेगी, इसको ही चूज करेगी। क्यों? क्योंकि इसको कम में ज़्यादा का फायदा यहाँ पे हो रहा है, because in the second bundle the quantity of both the good is decreasing, मतलब दोनों ही हमें कम मिल रहे हैं, यहाँ पे हमें दोनों ज़्यादा मिल रहे हैं, तो मैं इसी को चूज करूंगी ना, मैं बेवकूफ़ होंगी कि जो इसको पैसे में सेम दे रही हूँ और इसको मैं चूज करूँ, क्योंकि मैं एक रैशनल कंज्यूमर हूँ। रैशनल कंज्यूमर हमेशा सोच समझ के अपने डिसीजंस लेता है, तो कम में ज़्यादा का फ़ायदा करना चाहेगा, मतलब वो ये वाले बंडल को चूज करेगा क्योंकि इसमें ज़्यादा है, दोनों से कंपेयर करोगे तो दोनों ही गुड्स का ज़्यादा है। ओके, चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से।
डन, कोई दिक्कत तो नहीं है? मोनोटॉनिक प्रेफरेंसेस समझ आ रहा है students? Okay, question number 12, just बस खत्म नहीं होने वाला है, सिर्फ दो क्वेश्चन और बचे, ठीक है। Suppose a consumer's preferences are monotonic. Monotonic मतलब वर्ड एकदम से दिमाग में आना चाहिए, कम में ज्यादा का फायदा, right. What can you say about her preferences ranking over the bundles? Okay, मेरे पास तीन बंडल्स गिवन है, ठीक है। तो तुम लोग खुद बताना, ये क्वेश्चन बहुत आराम से सॉल्व होना चाहिए, इसका आंसर भी नहीं दिखाना चाहिए मुझे, इतना सिंपल सा क्वेश्चन है। मोनोटोनिक प्रेफरेंस क्या बोलता है, अगर एक में ज्यादा मिल रहा है तो दूसरा नुकसान नहीं होना चाहिए, तो ठीक है, यहाँ पे 9 है, यहाँ पे 9 है, चलो च-, चल जाएगा मुझे, एक में चल जाएगा, ठीक है। 9 इसमें भी दिया, नहीं इसमें तो 10 मिल रहा है मुझे, तो मैं इसको तो पूरा एलिमिनेट कर दूंगी क्योंकि भाई हमें बहुत कम मिल रहा है। यहाँ पे कम से कम एक में 10 एक में 9 तो मिल रहा है। फिर मैं आई दूसरी दुकान पे, ये वाली दुकान पे मैंने देखा कि भाई दोनों के 10-10 मिल रहे हैं, कहाँ एक कम मिल रहा था, कहाँ एक कम और एक ठीक मिल रहा था, यहाँ पे तो मुझे दोनों ही बढ़िया मिल रहे हैं, तो मैं ये वाले को चूज करूंगी ना, क्यों? क्योंकि मुझे कम में ज़्यादा का फायदा चाहिए। So that is why the question would be, means answer would be this one. Cross check कर लें सही है कि नहीं। तो if the consumer preferences, just a second, I'll rub it, हाँ। If the consumer's preferences are, if the consumer's preferences are monotonic, then the ranking over the bundles will be, सबसे पहले वो इसको परचेज करेगी, भाई ये बढ़िया है, सेकंड रैंक में दूंगी इसको, ठीक है, टेन बाय नाइन को, चलो ठीक है इससे एक कम मिल रहा है लेकिन दूसरे का सही तो मिल रहा है, और तीसरा वाला तो मैं बिल्कुल भी परचेज नहीं करना चाहूंगी, तो इसलिए उसकी सबसे नीचे रैंकिंग रहेगी। So if the consumer preferences are monotonic, यानी मोनोटॉनिक मतलब कम में ज़्यादा का फायदा, ठीक है, then the ranking over the bundles will be 10 10, 10 9 and 9 9, because consumer is not indifferent, मतलब ऐसा चलेगा नहीं उसको कि ठीक है ये नहीं मिल रहा तो वो दे दो, मुझे वही सामान चाहिए जिसमें मुझे ज़्यादा फायदा हो रहा हो। In monotonic preferences and wants more quantity than less, मतलब मुझे ज़्यादा क्वांटिटी चाहिए, पैसे मैं उतने ही दे रही हूँ तो मैं कम क्यों लूँ, है ना। होता है ना, अगर मैं पैसे आपको पूरा दे रही हूँ तो आप मुझे सारी चीज़ें दो। अगर हम कुछ महंगा सामान लेते हैं हम बोलते हैं नहीं इसको गिफ्ट भी करो, इसको पन्नी भी दो, हर एक चीज़ दो। या सपोज ऐसा ले लो मोनोटॉनिक प्रेफरेंसेस का एक पैसा वसूल वाला सिस्टम है कि अगर मैं पैसे दे रही हूँ तो भाई उसकी सारी जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज है, जो भी उसके साथ फैसिलिटीज़ मिल रही है वो सब मुझे अवेलेबल होनी चाहिए ना। सपोज आप किसी ट्रिप पे जाते हो, ठीक है, आप you book a good hotel और रिजॉर्ट, यू गो देयर, ठीक है, तो आप क्या बोलते हो, भले ही आप टीवी नहीं देख रहे हो तो, क्योंकि आप तो घूमने आए हो, लेकिन टीवी नहीं चल रहा तो बोले टीवी चालू करके दो, एसी चालू करके दो, हेयर ड्राई चालू करके दो, हर एक चीज़ आप रूम में देखते हो क्या कहेगी नहीं, शैम्पू दो, कंडीशनर दो, टाल दो, सब दो। क्यों? पैसे दिए हैं ना, we have given rupees, we have given our hard earn money, तो सब चाहिए। तो मतलब अगर आप किसी चीज़ के लिए पे कर रहे हो तो यू वांट कि सारी चीज़ें आपके पास रिटर्न भी आए, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, मोनोटॉनिक प्रेफरेंसेस, कम में ज़्यादा का फायदा। तो सबसे ज़्यादा फायदा हमें टेन टेन में हो रहा है, इसलिए कंज्यूमर इंडिफरेंट नहीं रहने वाला कि ठीक है ये नहीं तो ये दे दो, ये बोलेगा यही दो, पैसे दे रहा हूँ ना मैं, तो मुझे यही वाला बंडल चाहिए। That is monotonic preferences. Okay, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
समझ आ रही है चीजें? I think hotel और रिसोर्ट वाले जो मैंने अभी आपको समझाया उसके थ्रू तो और भी अच्छे से समझ आ गया होगा। रुको, मैंने आंसर ही दिखा दिया गलती से, देखा तो नहीं ना? हाँ गुड, ईमानदारी से हमें करनी सारी चीजें। So question number 13 is going to be the last question of this session. इसके आने वाले जो 13 से लेकर 26 तक क्वेश्चन है हम नेक्स्ट सेशन में करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी क्या करना है आपको, जब ये वाला क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा, अभी तक जितना ही पढ़ा है ना उसको रिवाइज करना है। Okay done. So suppose your friend is indifferent to the bundles 5 6 and 6 6, मतलब इनडिफरेंट है, उसको फर्क नहीं पड़ता। Are the preferences of your friend monotonic? वो इनडिफरेंट है। इनडिफरेंट का क्या मतलब होता है कि अगर मुझे ये नहीं मिल रहा तो ये देते हैं, चल जाएगा, ठीक है, इतनी माता पच्ची मत कर, कोई बात नहीं, थोड़ा सा ही तो कमी है। ऐसे फ्रेंड्स भी होते हैं। कुछ फ्रेंड्स क्या होते हैं, तो पागल हो गई क्या, इतना हमने पैसा उसमें खर्च किया है तो पूरे के पूरे पैसे वसूलूंगी मैं। तो ये दोनों सिचुएशन हमें दी हुई। तो एक फ्रेंड क्या है, समझदार, एक तरीके से हम ले सकते हैं, इनडिफरेंट है, ठीक है, अगर ये थोड़ा कम मिल रहा है कोई बात नहीं ना, काम चला लो। तो कौन सा फ्रेंड है हमारे पास, इनडिफरेंट फ्रेंड है, मतलब चल जाएगा, कोई बात नहीं, हाँ कम ले ले। और मोनोटोनिक क्या बोलता है, पैसे दिए हैं, पूरा का पूरा चाहिए ही चाहिए मुझे। तो क्या होने वाला है, दो बंडल्स हमारे पास गिवन है, 5 6, सॉरी अच्छे से लिख देती हूँ मेरे को, सबसे पहले 5 6 एंड नेक्स्ट जो है हमारे पास 6 और 6। तो इन दोनों के बीच में इनडिफरेंट है, तो मैं बोल सकती हूँ क्या वो मोनोटोनिक है? नहीं, because indifferent और मोनोटोनिक अलग चीजें होती हैं। सो that is why जिसका फ्रेंड है, है ना, जिसकी फ्रेंड है वो क्या है, बिल्कुल भी मोनोटोनिक नहीं है, इनडिफरेंट है, because ही और शी हम बोल सकते हैं is indifferent to the bundles. If the preferences of friend is monotonic, तो वो हमेशा चूज करती है ये वाली चीज़ को। अगर मोनोटोनिक होती है वो बोलती नहीं पैसे दिए तो ये वाला प्राइस ले, क्योंकि दोनों इसमें हमें मैक्सिमम मिल रहे हैं, लेकिन वो तो उसके लिए मान गई, तो वो क्या हो गई, इनडिफरेंट हो गई। तो ये बिल्कुल ही मोनोटोनिक वो नहीं है। Fine, just take a quick screenshot of this and you will be done. Done students, तो एक बार क्विकली रीड कर लेते हैं। No friend is not monotonic because he is indifferent to the bundles. If preferences of the friend is monotonic then he must prefer second bundle, यानी ये वाले बंडल को चूज करने को वो कह रहे हैं, as it contains more of both the goods. दोनों ही गुड्स का ज़्यादा हमें वहाँ पे मिल रहा है। तो क्या हो रहा है भाई, पैसे वसूल हो रहे हैं, कम में ज़्यादा का फायदा हो रहा है, right. So this was the end of the 13 questions of NCERT, ठीक है, from chapter number 2 of theory of consumer behavior, जहाँ पे हमने देखा कि बजट सेट, बजट लाइन और मोनोटोनिक प्रेफरेंसेस ने बहुत ही ज़्यादा एक तरीके से मैक्सिमम क्वेश्चंस थे हमारे पास। तो मतलब ये कौन से टॉपिक्स हो गए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो गए, जिसको आपको जितना भी वीडियो आपने इसके पहले वाले सेशंस में बजट लाइन, बजट सेट के बने हुए हैं, मोनोटोनिक प्रेफरेंसेस के बने, उसको जाके आपको देखना, अपने कॉन्सेप्ट को रिवाइज करना है और सारे क्वेश्चंस को रिवाइज करना है before seeing the next session.
ओके, होपफुली सारी चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी। एक बार फिर से आपको बता देती हूँ स्टूडेंट्स कि E-Notes एंड ई बुक्स भी अवेलेबल है आपके लिए, जिसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी गिवन है, तो एक बार जाके आप जरूर चेकआउट कर सकते हो। सिर्फ CBSE नहीं, हम डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को भी फॉलो करते हैं, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. Also आपको कोई भी हेल्प की ज़रूरत है तो हमारा ऐप और हमारे वेबसाइट को भी जाके आप ज़रूर देख सकते हैं। Not just on YouTube, we are on different social media platforms, जैसे कि ट्विटर हो गया, Telegram, WhatsApp, Instagram and Facebook. तो वहाँ पे भी आपको हमें फॉलो करना है ताकि कोई भी अपडेट आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो। होपफुली सारी चीज़ें आपको समझ आ रही हूँ। एंड वंस अगेन, अगर आप CBSE के स्टूडेंट हैं तो किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक आपके सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। We also have a Hindi medium channel जहाँ पे हम क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के सारे कोर्सेज को हम कवर करते हैं, राइट? सो होपफुली सारी चीज़ समझ आ गई हूँ। विदाउट एनी फर्दर डू सबसे पहले आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करेंगे ताकि आपको सपोर्ट हमें मोटिवेट करते रहे। And thank you for watching.